नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra solution में और मैं हूं गणेश ओझा। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में बैंक बीसी कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको लैपटॉप में जो एस बी आई की बैंक बीसी है वो इंस्टॉल करके बताऊंगा। इस लैपटॉप में पहले से बैंक बीसी इंस्टॉल है, पहले मैं उसे अनइंस्टॉल करूंगा और उसके बाद में नई बीसी है जो इंस्टॉल करके आपको बताऊंगा कि कैसे आपको इंस्टॉल करनी है। सारी प्रक्रिया मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, तो बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ में लगातार। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इसके साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखें और यदि आप चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को भी दबा लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन है जो तुरंत ही मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम एस बी आई के जो सॉफ्टवेयर हैं उनको डिलीट कर देते हैं और उसके बाद में जो रेवो अनइंस्टॉलर है इससे मैं सॉफ्टवेयर अनइंस्टॉल करता हूं। तो आप किसी भी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हो। तो मैं कैसे इंस्टॉल करता हूं आप देख सकते हैं कि इसमें जो मोर्फो के सॉफ्टवेयर हैं उनको मैं अनइंस्टॉल कर रहा हूं। तो एक एक करके हमें इन सभी को अनइंस्टॉल कर देना है। तो देखते रहिए कि किस प्रकार से इंस्टॉल अनइंस्टॉल कर रहा हूं। और ये है मेरे पास में जो रेवो अनइंस्टॉलर, इसी से मैं अनइंस्टॉल करता हूं। इसका ये फायदा होता है कि ये जो नए डिलीट होने वाले हैं उन सॉफ्टवेयर को भी अनइंस्टॉल कर सकता है। तो आपको इस प्रकार से इन्हें अनइंस्टॉल करना है। तो मैं सारी प्रक्रिया आपको लाइव दिखाने वाला हूं। तो इस प्रकार से जितने भी आपके मोर्फो के सॉफ्टवेयर्स हैं उनको आपको अनइंस्टॉल कर देना है। आपको एक भी सॉफ्टवेयर मोर्फो के नाम से नहीं रहना चाहिए आपके पीसी में। तो इसके बाद में आपको स्कैन बटन पर क्लिक करना है और लगातार इन सॉफ्टवेयर को आपको अनइंस्टॉल करते जाना है। और यस बटन पर इस प्रकार से ये मोर्फो का बच गया अभी, तो इसको भी हम अनइंस्टॉल कर देते हैं और यहाँ यस बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख लेना कि इसी प्रकार से आपको भी अनइंस्टॉल करने हैं। तो जिससे क्या होता है कि सी के अंदर जहां कहीं भी मोर्फो नाम के फोल्डर पड़े हैं तो यह उनको भी अनइंस्टॉल कर देता है, तो सारी फाइल्स ये डिलीट कर देता है। इसके बाद में अब ये एक सॉफ्टवेयर हमारे पास में बचा है, इसे भी हम डिलीट कर देते हैं। तो जब तक ये डिलीट होता है तब तक हम थोड़ा इंतजार कर लेते हैं। तो दोस्तों मोर्फो के सारे सॉफ्टवेयर हैं वो डिलीट हो चुके हैं, अनइंस्टॉल हो चुके हैं। अब हमें चलना है सी के अंदर।
तो माई पीसी में आने के बाद में सी में आएंगे और मोर्फो नाम से जितने भी फोल्डर हैं उनको डिलीट कर देना है। मोर्फो से और फिंगरप्रिंट सेंसर और सर्टिफिकेट है, इनको आपको डिलीट कर देना है। ये तीन जो फोल्डर अभी बचे हुए हैं तो इनको आपको करना है परमानेंटली डिलीट। तो ये डिलीट हो चुके हैं। डिलीट होने के बाद में अब आपको एक बार अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है, यानी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल अनइंस्टॉल करने के बाद में पीसी को रीस्टार्ट कर लेना है। तो दोस्तों हमारा जो पीसी है वो रीस्टार्ट हो चुका है और अब मैं आपको जो मोर्फो के सॉफ्टवेयर हैं उन्हें इंस्टॉल करके बताता हूं कि किस प्रकार से आपको इंस्टॉल करना है। तो सबसे पहले आपको जो मोर्फो आरडी का जो सॉफ्टवेयर है उसे आपको इंस्टॉल करना है। इस सॉफ्टवेयर का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप R D service online dot com पर जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हो। तो ये कॉमन आरडी सेटअप है, इसे हमें इंस्टॉल करना है राइट क्लिक करके और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर इसको कर देना है। और इसके बाद में आपको और कुछ नहीं करना है और ये अपने आप ही इंस्टॉल होता जाएगा और हमें इसे इंस्टॉल होने देना है। तो हमें और कुछ नहीं करना। यदि कोई नेक्स्ट का बटन आता है तो हमें उसे क्लिक कर देना है, बाकी इसे अपने आप ही इंस्टॉल होने देना है। ये सारी फाइल्स अपने आप ही इंस्टॉल कर लेगा। तो ये आरडी का सर्विस है और आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मोर्फो आरडी सर्विस है जो स्टार्ट हो चुकी है और इसके बाद में ये इंस्टॉल होने वाली है। आरडी सर्विस सक्सेसफुली स्टार्टेड हो चुकी है और अब ये यहाँ पर जो नो बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और फिनिश बटन पर क्लिक कर देना है। तो ये मोर्फो का जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो चुका है। अपनी जो मोर्फो की डिवाइस है उसे लगा देना है अपने पीसी में। तो आप देख सकते हो कि मेरी मोर्फो है वो सही ढंग से इंस्टॉल हो चुकी है। आपको एक बात ध्यान, और सक्सेसफुली का मैसेज भी आ चुका है। दोस्तों एक बात का ध्यान रखना, आपके कंप्यूटर में एंटीवायरस नहीं होना चाहिए। अब आपको जो एसबीआई का जो सॉफ्टवेयर है उसे इंस्टॉल करना है। उसे इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है कि रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। ये सॉफ्टवेयर मैं आपको दे दूंगा। Press any key to continue, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। कोई भी की आपको दबा देनी है अपने कीबोर्ड से। और यहाँ पर डिलीट पर्सनल सेटिंग पर आपको क्लिक करना है और रीसेट बटन पर क्लिक करना है। तो ये सारी सेटिंग्स अपने आप डिलीट कर देगा और क्लोज बटन पर आपको क्लिक करना है। तो ये जो पहले की हिस्ट्री है उसको डिलीट करेगा, एडवन को डिलीट कर देगा। इसके बाद में ये जावा इंस्टॉलिंग का मांगेगा। तो आपको एक ध्यान रखना है बात, यदि आपके पीसी में पहले से जावा इंस्टॉल है तो आपको इसे इंस्टॉल नहीं करना, यदि नहीं है तो आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मेरे पास में पहले से इंस्टॉल है तो मैं इसे इंस्टॉल नहीं करने वाला हूं। और मैं यहाँ पर कैंसिल बटन का जो है उसे प्रेस कर देता हूं। तो मैंने इसको कैंसिल कर दिया है और यस बटन पर क्लिक कर दिया। अब ये सारी फाइल्स है। अब इसके बाद में सर्टिफिकेट आ गया तो हमें सर्टिफिकेट को इंस्टॉल करना है। तो सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट पर आपको क्लिक करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट और फिनिश और ओके बटन पर क्लिक कर देना है। ओके बटन के बाद में आपको फिर से ओके बटन पर क्लिक करना है। तो ये सॉफ्टवेयर है जो इंस्टॉल हो गया। अब मोर्फो ए पी आई जो सॉफ्टवेयर है इसको आपको इंस्टॉल करना है और नेक्स्ट बटन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करोगे और इंस्टॉल करोगे तो ये इंस्टॉल होने लग जाएगा। अब आपको और आगे कुछ नहीं करना, जो जो आगे होता जाएगा मैं आपको बताता जाऊंगा। ये जितनी भी जरूरत है उसके अनुसार से अपने ड्राइवर है वो इंस्टॉल कर लेगा। सी प्लस प्लस है या और कोई भी जो सॉफ्टवेयर है उनको अपने आप ही इंस्टॉल करता जाएगा। इसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से एक पॉपअप आएगा और यहाँ पॉपअप आने के बाद में आपको ओके बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको ये कंप्यूटर का जो आइकन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो ये एफ पी एक्टिव एक्स जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। आपको ओके बटन पर प्रेस कर देना है। इसके बाद में रीस्टार्ट का मांगेगा तो आपको नो कर देना है और इस नो वाले पर आपको क्लिक करके फिनिश बटन पर क्लिक करना है। तो ये आर डी सर्विस के बारे में मांगेगा तो आर डी हमने पहले ही इंस्टॉल कर ली है तो हमें कैंसिल बटन पर क्लिक कर देना है क्योंकि हम इसे पहले ही इंस्टॉल कर चुके हैं और यस बटन पर आपको प्रेस कर देना है। इसके बाद फिर से सर्टिफिकेट मांगेगा, सर्टिफिकेट इंस्टॉल करना है। नेक्स्ट नेक्स्ट और फिनिश और ओके बटन पर फिर आपको ओके बटन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों आपका जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो चुका है। Press any key to continue, कोई भी की आप प्रेस कर दें तो ये सॉफ्टवेयर बंद हो जाएगा और अब आपको फिर से कंप्यूटर को रीस्टार्ट करना है। तो ये सारा सॉफ्टवेयर है जो इंस्टॉल हो चुका है एस बी आई का और अब हमें एक बार फिर से पीसी को रीस्टार्ट कर लेना है। तो रीस्टार्ट करने के बाद में हम आपको बताएंगे कि आगे आपको क्या करना है। उसके बाद में मैं आपको बैंक बीसी है वो ओपन करके दिखाऊंगा। तो ये किसी और की बैंक बीसी होगी तो इसे मैं आपको ओपन करके दिखाऊंगा कि किस प्रकार से इसे हम ओपन करेंगे और सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हुआ है या नहीं, ये सारी बातें हम आगे देखेंगे। तो दोस्तों रीस्टार्ट के बाद में हमारा पीसी है वो चालू हो चुका है। जैसे ही आप सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लोगे तो आपके सामने इस प्रकार से एक आइकन बन करके आ जाएगा डेस्कटॉप पर एस बी आई कियोस्क का। तो आपको इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करोगे तो आपके सामने ये पॉपअप विंडो आ जाएगी। एक बात ध्यान रखना दोस्तों कि आपको अपने पीसी में एंटीवायरस नहीं रखना। कोई भी एंटीवायरस यदि है तो आपको पहले उसे अनइंस्टॉल करना है। यदि विंडोज डिफेंडर नाम का एंटीवायरस आपका हो तो उसे भी आपको अनइंस्टॉल कर देना है रेवो अनइंस्टॉलर की मदद से। ये प्रक्रिया मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि किस प्रकार से अनइंस्टॉल करना है। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपने जो आईडी और पासवर्ड हैं वो लगाने हैं। तो सिक्योरिटी की वजह से मैं आपको अपने जो आईडी और पासवर्ड है वो दिखा नहीं सकता, तो मैंने अपनी आईडी है वो टाइप कर दी है और टाइप करने के बाद में आपको लॉगिन बटन पर क्लिक करना है।
बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है checking for R D service availability. तो ये लिखा होने के कारण अब हम यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो इसके बाद में आपके सामने इस प्रकार से एक पॉपअप आएगा, तो आपको यस बटन पर क्लिक कर देना है और फिर यस बटन पर क्लिक करना है। तो इसमें लिखा हुआ आ गया R D service is installed on this machine. Okay button पर क्लिक करेंगे और वेरीफाई बटन पर हम क्लिक कर देंगे।
वेरीफाई बटन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो मोर्फो के अंदर जो लाइट है वो जल जाएगी और मैं अपना फिंगर है जो उसके ऊपर लगा देता हूँ। फिंगर लगाने के बाद में यहाँ पर आ गया कि फिंग, फिंगरप्रिंट कैप्चर्ड, यानी कि फिंगर तो इसने ले लिया है लेकिन ये बीसी है जो ओपन नहीं होगी क्योंकि ये किसी और की बीसी है। तो आप देख सकते हो वेरिफिकेशन फेल्ड ट्राई अगेन ये लिखा हुआ आ गया, तो इसका मतलब है ये किसी और की बीसी है। तो मैंने आपको सॉफ्टवेयर है जो इंस्टॉल करके दिखा दिए हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। यदि आपको वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट भी लिखें। चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ में बेल के आइकन को भी दबा देते हैं दबा दें ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन तुरंत ही मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।